स्वामी राम सुकदास जी से श्रोता ने पूछा, आप कहते हैं कि शरीर हमारे काम नहीं आता, पर रमायन में कहा है, तन बिनु बेत, बजन नहीं बरना। इस पर स्वामी जी बताते हैं, ठीक कहा है क्योंकि मनुश्य जब करेगा तो जुबान से ही करेगा। बिना शरीर के जब कैसे करेगा परंदु शरीर के द्वारा हम परमात्मा की प्राप्ति कर लेंगे यह बात नहीं है स्थूल क्रिया से परमात्म प्राप्ति नहीं होती राम नाम का टेप लगा दो तो क्या परमात्मा की प्राप्ति हो जाएगी अते परमात्मा की प्राप्ती जड़ क्रिया से नहीं होती बलकि वीतर के भाव से होती है नाम जब उपासना है क्रिया नहीं क्रिया उपासना और विवेक ये तीनों उत्रो तर उत्तर है श्रेश्ट है क्रिया और पधार्थ परमात्मा से दूर है उपासना परमात्मा की नजदीक है और उसकी अपेक्षा विवेक नजदीक है क्रिया और पधार्थ का भरोसा परमात्मा में भरोसा नहीं होने देगा क्रिया और पधार्थ में संतोश होगा तो परमात्मा की प्राप्ती नहीं होगी बाव की सहित जो क्रिया होती है वह उपासना होती है उससे भी विवेक तेज है विवेक ही बोध में परिनित होता है क्रिया और पधार्थ के द्वारा परमात्म प्राप्ती नहीं होती यह ज्यान होना बगवान का वर्दान है क्रिपा है प्रात्ना भी शरीशी होती है परी है उपासना है प्रातना का सम्मन साक्षात परमात्मा के साथ है हे नात मैं आपको नहीं भूलू यह बहुत बढ़िया प्रातना है यह करण निर्पेक्ष है क्योंकि यह स्वयम की पुकार है इसमें मन की मुख्यता नहीं है बलकि स्वयम की मुख्यता है परमात्मा में मन लगान ध्यान करना करन सापेक्ष है करन सापेक्ष साधन में ही साधक योग ब्रश्ट होता है ध्यान से भी कर्म योग शेष्ट है ध्यानात कर्म फलत्यागह है नात है मेरे नात इसमें भाव की मुख्यता है क्रिया की नहीं कर्म योग से शांती मिलती है जिससे बाह स्थिती होती है ज्यान योग से परमात्मा की प्राप्ती होती है भक्ती योग से परमात्मा वश में हो जाते है भक्त भगवान के परायन होता है तो भगवान भी भक्त के परायन हो जाते है आजकल लोग कई तरह की उलजनों में उलजे हैं कई नव्यूवक दिशीकेश में आते हैं और कहते हैं कि हम तो माबाप को बिना बिताय आ गए माबाप तो स्वार्थी हैं, हम तो परमार्थिक मार्थ पर चलना चाहते हैं वास्तव में यह परमार्थ नहीं है, सिर्पर तो करजा है, परदान कर रहे हैं जिन माबाप से मनुष्य जनम पाया है उनकी तो सेवा करते नहीं पर दुनिया में सेवा करते हैं यह पाप है पुर्णे नहीं माबाप से आपने शरी लिया है दूद पिया है अंजल लिया है शिक्षा ली है उनको नराज करके दुनिया का भला करते हो यह क्या आपका करतब् व्यूकों को रोक कर हमने उनके गरवालों को समाचार दिया है वे अपने को स्वेम सेवक कहते हैं तो बास्तर में वे दूसरों के सेवक नहीं हैं बल्कि स्वेम सेवक अथार्थ अपने ही सेवक हैं क्योंकि बाहर जाकर सेवा करने से महिमा प्राप्त होती है गर में वह महिमा नहीं मिलती बास्तर में उनका सेवा करने का शोक नहीं बलकि अपने महिमा करवाने का शोक है गरबालों की सेवा करना एक नंबर है बाहर की सेवा करना दो नंबर है इसलिए कम से कम पहले करजा उतारो जिनोंने शरीर दिया है शिक्षा दिया है खर्चा किया है उनको नमान कर बाहर जाकर सेवा करते हैं यह बिल्कुल अधन्याय हैं घर में माबाब पिमार हैं और चले हैं दुनिया की सेवा करने इसलिए पहले घर वालों की सेवा करके करजा उतारो, पीछे उपकार करो उनकी आग्या लेकर बाहर जाओ ऐसी बहुत सी बाते हैं जिनमें लोग उल्जे हुए हैं हरी ओम तत्सत